लॉकडाउन का सबसे ज़्यादा मार प्रवासी कामगारों पर ही पड़ा है। काम धंधा बंद होने से उनके सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है और इसलिए वे बड़ी संख्या में घरों की तरफ कूच कर रहे हैं। राज्य सरकारों की लाख कोशिशों के बावजूद उनका पलायन रुक नहीं रहा। मजदूर न केवल बस और ट्रेन से अपने गृहराज पहुंच रहे हैं, बल्कि बड़ी संख्या में लोग पैदल, साइकिल से या ट्रक से भी रवाना हुए हैं। केंद्र सरकार का कहना है कि देश भर में करीब चार करोड़ प्रवासी कामगार विभिन्न कार्यों में लगे हुए हैं और राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन लागू होने के बाद से ही अब तक उनमें से 75 लाख लोग ट्रेनों और बस से अपने घर लौट चुके हैं। इसमें ट्रक, साइकिल या पैदल अपने घर पहुंचने वालों की संख्या शामिल नहीं है। इस हिसाब से देखें तो करीब 20 फीसदी प्रवासी घर पहुंच चुके हैं। मगर पलायन का यह सिलसिला यूं ही जारी रहा तो 30 जून तक 80 फीसदी प्रवासी कामगार अपने घरों में होंगे। वहां भी उन्हें रोटी, कपड़ा और मकान की नई चुनौती खड़ी हो जाएगी। देश में प्रवासी कामगारों के बारे में कोई आधिकारिक आंकड़ा तो नहीं है, लेकिन 2011 की जनगणना के मुताबिक देश में प्रवासियों की संख्या 45.36 करोड़ है, जो देश की कुल आबादी का सैंतीस फीसदी है। इनमें एक राज्य से दूसरे राज्य तथा राज्य के भीतर पलायन करने वाले लोग शामिल हैं। Research and information system for developing countries के मुताबिक देश में अंतर्राज्यीय प्रवासियों की संख्या 6.5 करोड़ है। इनमें से 33 फीसदी मजदूर हैं। इनमें से भी 30 फीसदी कैजुअल वर्कर हैं और 30 फीसदी असंगठित क्षेत्रों में नियमित काम करते हैं। देश में प्रवासियों की संख्या का अनुमान 2011 की जनगणना, एनएसएसओ के सर्वेक्षणों और इकोनॉमिक सर्वे के आधार पर लगाया गया है। अब यह सवाल है कि आखिर देश के किस प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रवासी हैं। अगर इनमें रेहड़ी पटरी वालों को जोड़ दिया जाए तो अपने गृह राज्य से बाहर रहने वालों की संख्या करीब 1.2 से 1.8 करोड़ बढ़ जाएगी। लॉकडाउन के कारण रेहड़ी पटरी वालों के सामने भी आजीविका का संकट खड़ा हो गया है। अनुमानों के मुताबिक देश में कुल अंतर्राज्यीय प्रवासियों में उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों की संख्या क्रमशः 25 और 14 फीसदी है, यानी उत्तर प्रदेश के 25 फीसदी और बिहार के 14 फीसदी। इसके बाद राजस्थान 6 फीसदी और मध्य प्रदेश 5 फीसदी का स्थान आता है।
इसका मतलब है कि उत्तर प्रदेश में करीब 40 से 60 लोग घर लौटना चाहते हैं। इसी तरह बिहार के 18 से 28 लाख लोग घर वापसी को बेकरार हैं। इस लिहाज से देखा जाए तो राजस्थान के 7 से 10 लाख और मध्य प्रदेश के 6 से 7 लाख लोग अपने घर लौटना चाहते हैं। अब तक उत्तर प्रदेश में 21 लाख प्रवासी घर लौट चुके हैं और यह सिलसिला जारी है। उत्तर प्रदेश में देश के अन्य हिस्सों से प्रवासी कामगारों को लेकर अब तक 1018 श्रमिक ट्रेनें आ चुकी हैं। इनमें से तेरह लाख चौवन हजार से अधिक प्रवासी कामगार घर लौट चुके हैं। उत्तर प्रदेश सरकार के अनुसार ट्रेनों, बसों और अन्य साधनों से अब तक प्रदेश में 21 लाख लोग आ चुके हैं। इस हिसाब से देखें तो उत्तर प्रदेश में करीब आधे प्रवासी घर पहुँच चुके हैं। केंद्र सरकार का कहना है कि देश भर में करीब 4 करोड़ प्रवासी कामगार विभिन्न कार्यों में लगे हैं और राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन लागू होने के बाद से ही अब तक उनमें से 75 लाख लोग ट्रेनों और बसों से अपने घर लौट चुके हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अनुसार रेलवे ने देश के विभिन्न हिस्सों में प्रवासी कामगारों को उनके गंतव्य तक पहुंचाने के लिए 1 मई से 2600 से अधिक श्रमिक विशेष ट्रेनें चलाई हैं। पिछले जनगणना की रिपोर्ट के मुताबिक देश में 4 करोड़ प्रवासी कामगार हैं। श्रमिक विशेष ट्रेनों से 35 लाख प्रवासी कामगार अपने गंतव्य तक पहुंच गए हैं, जबकि 40 लाख प्रवासी ने अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए बसों से यात्रा की। मजदूर न केवल बस और ट्रेन से अपने गृह राज्य पहुंचे हैं, बल्कि बड़ी संख्या में लोग पैदल, साइकिल से या ट्रक से भी रवाना हुए हैं। इसलिए ये आंकड़े यह नहीं बताते हैं कि अब कितने प्रवासी अपने कार्यस्थल में बचे हैं। लॉकडाउन से ढील के बावजूद कामगारों की कमी की वजह से ही आर्थिक गतिविधि प्रभावित हो रही है। बहरहाल अब इन कामगारों की आवश्यकता लॉकडाउन हटने के बाद महसूस होगी। अभी तो केवल अनुमान ही लगा सकते हैं। अब देखना है कि कंपनियां और सरकार इन कामगारों को वापस लाने के लिए कैसी लुभावनाएं योजनाएं लाती हैं। और अब यह पूरी तरह से कामगारों पर निर्भर है कि वे आते हैं या अपने गांव में ही रहना पसंद करते हैं। यह सवाल अभी गर्भ में है, लेकिन इतना तो तय है कि अब देश की अर्थव्यवस्था यहाँ से नए रूप में आगे बढ़ेगी, जिसमें कामगारों की सहायता से कृषि में भी अभूतपूर्व विकास होगा।
फटाफट पीछे से बैठना शुरू करो। चलो चलो बढ़ो बढ़ो बढ़ो। रुको रोकने बोलो रोकने बोलो।